और जब आप रिविजन की बात करते हैं तो मैंने हर बार समझाया है कि आप की वर्ड लिखिया आपके आप की वर्ड लिखिया जैसे आपने लिखा है कि आपको पता है जैगोटीन ठीके सिनपसिस यह की वर्ड है क्या होता है सिनैपसिस निल्ट क्या होता है ठीके क्रॉसिंग औवर क्या होता है कब होता है, तो यह चीज़े आपको किवल keyword होना है, आपकोद पकड़ना आपको और उसको revise करना है, revision का मतलब पूरी copy खोल के रटना नहीं होता है, revision का मतलब होता है कि आपने keyword लिया, आपट सोचा कि इसका मतलब क्या है, सोच हुद भूद लिए, अपने आपको जो कमांड देना सीख गया ना वो दुनिया को कमांड देता है वो दुनिया को एक दिन कमांड देता है क्या बोलना अपने आपसे कि चलो let's revise cytology ठीके जट से आपने का कि mitochondria oxyzone kristi तो जट से दिमाग माना चाहिए अचा kristi ऐसा होता है तो brain को आप इसलिए मैं कहता हूँ एक copy लीजिए उसमें आप जो keyword होते हैं उनको note कर लीजिए आप जैसे अभी focus batch के lectures में हम लोग वही करते हैं short notes को मनाते है focus batch के lecture मेंट के वो lectures जो है regular batch के बच्चों को भी सिलबस पूरा होने के बाद मिलेंगे आपको भी चिंता मत कीजिए तो जैसे ही आपका हम उन keyword को देखते हैं तो हमको सिर्फ इतना धालता कि दो पेज़े हर चेप्टर में हमको सिर्फ दो पेज़े के keyword बनाने हमको keyword में पूरी कहानी नहीं लिख देनी हमको के अप कोई पुलता है आपसे के बताए राम कौन थे तो आप राम की बारे में उनके पिता ये थे उनकी वाईप ये थी उनके भाई ये था पूरी बात याद आती है नही आती है आती है ये नहीं game कि बस ऐसे ही हमको याद रखना है कि keyword कि cell theory किस ने दिया क्या मतलब ये दिमाग से बोलिए सोच भाई सोच पड़ा था ना दिमाग से बोलिए इससे brain का power बढ़ेगा brain का recall capacity बढ़ेगा और exam में आप फोड़ कराएंगे Toppers का secret है ये बता रहा हूं ठीके